आज दाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्यान, भौतक विज्यान और जी विज्यान के डाउट्स का करो सपाया। बस परशन के फोडो कीचो, एची परशन को क्रॉप करो और तुरत विडियो सिलीशन पाओ। अभी राउटनोट करें। के लिए सबसे पहले यहां पर क्या करेंगे, जो एक कौन हमें दिया गया है, उसको हम हल करेंगे, एक बटे दो, यहां पर हम सुत्तर लगाएंगे, साइन परतिलों ए जमा साइन परतिलों बी, इसका सुतर क्या होता हमारे पास, साइन परतिलों ए वरगमूल 6 जमा एक बट गटा, एक की घाद, दो जैसके कि मैं ए यहां पर दिया गया है वरगमूल सह, जमा एक बटे, दो वरगमूल तीन उसकी घाद, दो इस प्रकार, यजे हमें शुत्र को हल करते हैं तो अब हमारे पास क्या आएगा एक बटे दो, साइन पर्तिलों वरगमूल 6 जमा 1 बटे 2 वरगमूल 3 गुना यह से क्या जाएगा वरगमूल 2 बटे वरगमूल 3 जमा 1 बटे वरगमूल 3 वरगमूल में 1 घटा हम इसका यह पर सुत्र फोलेंगे 1 की 2 जमा 2 की 2 जमा 2AB इसी प्रकार नीचे यह इसका वरग करेंगे तो क्या आजाएगा बारा इसी प्रकार ये हम इसको करते हैं तो हमारे पास क्या आता है एक बटे दो साइन प्रतिलों यहां पर हमारे पास इनकी गुना करें तो हमारे पास किस प्रकार आएगा वरगमूल 6 गुना वरगमूल 2 वरगमूल 12 वरगमूल 12 का मतलब क्या होता है 2 वरगमूल 3 एक से वरगमूल 2 गुना करेंगे तो वरगमूल 2 आ जाएगा और नीचे हमारे पास क्या आ जाएगा 6 जमा यहां पर हम इसी प्रकार इसको करेंगे एक बटे वरगमूल तीन गुणा उपर वरगमूल में हमारे पास क्या बचेगा यदि हम इसका लगुतम सावड़ते लेकर इसको हल करते हैं तो हमारे पास क्या बचता है नीचे तो आगया बारा यहाँ पर आजाएगा बारा घटा साथ घटा दो वरगमूल छै इसको हल करें तो कितना आएगा बारा घटा साथ कितना होता है पास घटा दो वरगमूल छै अब यदि हम इसका वरगमूल निकालें तो हमारे पास क्या आजाएगा वरगमूल तीन घटा वरगमूल दो तो इस परकार यहाँ से आजाएगा यहां पे इसका लोगतन सावड़ता आ गया हमारे पास 6 और उपर आ गया 2 वरगमूल 3 जमा वरगमूल 2 जमा वरगमूल 3 गटा वरगमूल 2 इस पर का यदि यहां से देखें तो वरगमूल 2 से वरगमूल 2 कट गया और हमारे पास क्या बचा? 1 बटे 2 साइन परतिलों 3 वरग्मूल 3 बटे 6 6 का मतलब क्या होता है? 3 गुना 2 तो इस परकार 3 से 3 कड़ गया यहाँ बचा वरग्मूल 3 बटे 2 अब साइन में वरग्मूल 3 बटे तो कितने पर होता है? 60 डिगरी मतलब πाई बटे 3 इस परकार हमारे पास kौन A बरावर कौन B बरावर क्या हो जाता है ? पाई बटे 6 पाई बटे 6 का मतलब क्या हुआ ? तीश डिगरी इस परकार ये तिर्गूज हमारे पास कुछ ऐसे बनेगी जसमें कि दो कौन A और B ये तीश तीश डिगरी के हो गई ये भी 30 का हो गया, ये भी 30 का हो गया, तो ये त्रिभुज बन गई, सम्दिवी बाहू त्रिभुज, मतलब जिसमें दो गुजाएं समान होती है, तो उसमें हमने क्या किया यहां से, एक सीरिशलम डाला, जो की नीचे वाले आधार को दो ब्रावर भागों में गाटता है, ज तीन गुणा, तीन की घाथ, एक बटे चार, अब हम निकालेंगे यहां से, सीडी, मतलब लंब, तो उसे निकालने के लिए यहां पर हम क्या करेंगे, त्रिकुन मित्ती में हम सुत्तर लगाएंगे, टैन थीटा अगा, तैन तीस दिगरी, बरावर क्या होता है, लंब बट चार है, तो तीन की घाथ कितने हो गई? पांच बटे चार, अब यदि हम इसको सीडी का मान निकालने के लिए आगे हल करें, तो हमारे पास क्या आएगा? सीडी बरावर तीन की घाथ, पांच बटे चार, परियांपे तीन की घाथ, एक बटे दो, क्योंकि वरगमूल का मतल इस परकार हम निकाल सकते हैं, तिर भुज, A, B, C का अक्षेतर फर्द, उसके लिए हमारे पास सुत्र क्या होता है? एक बटे दो, गुणा, आधार, गुणा, उचाई, आधार हमारे पास क्या है? 6 गुणा, तीन की घाथ, एक बटे चार, पर उचाई कितनी आई है? तीन क कि घाथ, एक बटे चार, और तीन बटे चार, मतलब, एक हो गया, तो तीन गुणा, तीन कितना हो गया हमारे पास? नो, इसका उत्तर आगया हमारे पास? नो.